साधनीय विधि से अवकल समीकरण को हल करने की जो भी रूल है वो अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे। यहाँ पे क्या होता है कि जो इक्वेशन होती है, जैसे कि मान लीजिए एक इक्वेशन है, अवकल समीकरण है, इसका हमें हल प्राप्त करना है। तो इसका हल प्राप्त करने के लिए हम इसका अवकलन करेंगे। अवकलन करेंगे या तो एक्स के सापेक्ष या वाई के सापेक्ष। तो अब हमारे पास यहाँ पे दो केस हो गए, या तो हम एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे या फिर वाई के सापेक्ष अवकलन करेंगे। तो पहला जो टाइप है वो हम पढ़ते हैं यहाँ पे एक्स के सापेक्ष अवकलन करना। मान लिया ये एक क्वेश्चन था, अवकल समीकरण थी ये एक, तो हमने इसका x के सापेक्ष अवकलन कर दिया। यदि हम इसका x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो इसका अवकलन करने के बाद हमें इस तरह का एक फंक्शन मिलेगा। देखो यहाँ पे हमने अवकलन किया था x के सापेक्ष, तो यहाँ पे इसमें y नहीं है। अब ये y क्यों हट गया है यहाँ से, तो इसका रीजन है ये कि x के सापेक्ष अवकलन किया तो हमें जितने भी y थे वो बन गए dy upon D x के रूप में। तो dy upon D x को तो हम p लिख देते हैं, तो ये जितने भी y थे यहाँ पे वो p में बदल गए। तो हमारे पास ये इक्वेशन आएगी। अब इस इक्वेशन से हम यहाँ पे p का मान प्राप्त करना चाहेंगे, तो वो प्राप्त होता है यदि हम इसके गुणनखंड कर सके। अगर हमने इसके गुणनखंड कर दिए तो हमें p का मान मिलेगा और p का मान हम इस इक्वेशन में रखेंगे, जो हमें क्वेश्चन दिया हुआ है हम उसमें रखेंगे p का मान। तो यहाँ पे हम p का मान रखेंगे तो यहाँ पे आएगी x और y में एक रिलेशन आएगा, वो होगा इसका हल। अगर मान लो ये जो अवकलन करने के बाद ये जो इक्वेशन आई है हम इसके गुणनखंड नहीं कर पाते हैं। अगर हम इसके गुणनखंड नहीं करते हैं तो हमें करना पड़ेगा इंटीग्रेशन। अब हमें इसका समाकलन करेंगे तो समाकलन करने के बाद देखो यहाँ पे क्या है, x है और यहाँ पे p है, और इसका अवकलन किया गया था x के सापेक्ष। तो x के सापेक्ष अवकलन किया गया था तो इसमें dp upon D x के भी पद होंगे। तो इसका इंटीग्रेशन करने के बाद हमें मिलेगा एक फंक्शन। मान लो वो फंक्शन मिलेगा इस तरह से, एक तो मिलेगा उसमें x मिलेगा और p मिलेगा, y नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि इस पूरे फंक्शन में y है ही नहीं। तो यहाँ पे x और p में एक रिलेशन मिलेगा, वो होगा इसका एक प्रथम हल। अब x का मिल गया है तो हमें y का भी चाहिए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से x का मान रख देंगे इस पर्सन में जो हमें दिया हुआ होता है। तो यहाँ पे हम x का मान रखेंगे तो हमें मिलेगा y और p में रिलेशन, वो होगा उसका दूसरा हल। मान लिया इसका दूसरा हल हो गया ये y equal to G two P x. ये g यहाँ पे फंक्शन को बताता है कि एक फंक्शन है p और c के पदों में। तो हमें दो हल मिल चुके हैं यहाँ पे, एक तो x के रूप में और एक हो गया y के रूप में। ये होंगे दोनों इसके हल। अब हम दूसरा टाइप देखते हैं जिसमें हम अवकलन करेंगे y के सापेक्ष। यहाँ पे हमने y के सापेक्ष अवकलन कर दिया है इस पूरे फंक्शन का जो भी हमें क्वेश्चन दिया हुआ था। Y के सापेक्ष अवकलन किया है तो हमें मिली है ये इक्वेशन अवकलन करने के बाद। अब यहाँ पे देखो y के सापेक्ष अवकलन किया है तो हमें यहाँ पे x नहीं मिलेगा।
क्योंकि यहाँ पे जितने भी एक्स थे, एक्स के तो y के सापेक्ष अवकलन करने के बाद बन गए थे dx upon D Y, और dx upon D Y को हम वन अपॉन पी लिखते हैं, तो वो जितने भी थे वो p के रूप में आ चुके हैं। तो यहाँ पे हमें ये इक्वेशन मिल चुकी है। यहाँ पे इसमें d p upon d y के पद भी मिलेंगे, तो ये इक्वेशन मिल चुकी है। अब यहाँ पे देखो, इसके हम गुणनखंड करते हैं, तो गुणनखंड करने के बाद हमें p की वैल्यू मिलेगी, और p का मान यदि हम दिया हुए जो क्वेश्चन है उसमें रखेंगे तो यहाँ से p हट जाएगा और हमें रिलेशन मिलेगा x और y में, तो वो होगा इसका हल। अगर मान लो यदि अवकलन करने के बाद हम उसके गुणनखंड नहीं कर पाए, गुणनखंड नहीं कर पाए तो हम करेंगे उसका इंटीग्रेशन। अब मान लो हम इसका इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो यहाँ पे y के पद मिलेंगे और p के पद मिलेंगे, x के पद यहाँ पे नहीं मिलने वाले क्योंकि इसमें x नहीं है। तो हमें इंटीग्रेशन करने के बाद इस तरह का एक फंक्शन मिलेगा। मान लो y equal to G one P और c, p और c में एक फंक्शन मिल चुका है हमें यहाँ पे y के इक्वल में। तो अब हमें y के रूप में मिल चुका है तो x के रूप में भी चाहिए, तो y की वैल्यू यहाँ से पर्सन में रखेंगे, ये जो पर्सन है यहाँ पे y की वैल्यू रखेंगे तो हमें x और p में एक नया रिलेशन मिलेगा। वो मान लो इस तरह से मिलता है x equal to G two P C. ये g इसके फंक्शन को व्यक्त कर रहा है कि एक फंक्शन है p और c का। तो इस तरह से हमें दो हल मिल जाएंगे y के पदों में और x के पदों में। तो ये हो गए इसका हल। अब हम यहाँ पे इसकी आइडेंटिटी देखते हैं कि कब हम x के सापेक्ष अवकलन करेंगे और कब हम y के सापेक्ष अवकलन करेंगे। तो हम इसकी पहचान इस तरह से करेंगे कि यदि हमारे पास जो क्वेश्चन दिया हुआ है, ये क्वेश्चन दिया हुआ है हमें, इस क्वेश्चन में हम x और y के पद है उनको देखेंगे, तो जिसमें x के पद ज़्यादा होंगे तो हम x के सापेक्ष अवकलन करेंगे, यदि प्रश्न में y के पद ज़्यादा है तो हम y के सापेक्ष अवकलन करेंगे। किंतु एक कंडीशन है, यदि x और y दोनों के पद बराबर आ जाए तब हम क्या करेंगे, तो उस उस केस के हम उस केस में हम क्या करेंगे कि हम पर्सन को देखेंगे, पर्सन किस तरह से दिया हुआ है। पर्सन या तो इस तरह से दिया होता है y equal to f x p, f यहाँ पे फंक्शन को बता रहा है कि y एक तरफ होगा और पूरा फंक्शन दूसरी तरफ होगा, तो ऐसे केस में हम अवकलन करेंगे x के सापेक्ष। या प्रश्न इस तरह से हो सकता है x एक तरफ होगा और जो पूरा शेष फंक्शन है वो दूसरी तरफ होगा, तो ऐसी कंडीशन में हम अवकलन करेंगे y के सापेक्ष। लेकिन ये स्थिति हमेशा लागू नहीं होती है, कभी कभार इसका अपोजिट भी हो सकता है, इसलिए एक दूसरा कंडीशन और है, हम उसको भी ध्यान में रखते हैं। यदि हम x के सापेक्ष अवकलन कर रहे हैं तो प्रश्न में जितने भी y है, जहाँ जहाँ भी y लिखा हुआ है वो dy upon D x में बदल जाना चाहिए। या x यदि हम y के सापेक्ष अवकलन कर रहे हैं तो प्रश्न में जहाँ जहाँ x है वो सभी x dx upon D y में बदल जाने चाहिए, तभी इसका हल किया जा सकता है। जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हमें और भी अच्छे से समझ में आएगी कि हमें किस तरह से इन जो रूल है इसके वो किस तरह से यूज में लेना है। तो जैसे हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो वहाँ पे हमें एक बार फिर से इसका रिवीजन करेंगे कि हम किस तरह से इसको यूज में ले रहे हैं।